चले आगे आते हैं डेप्रीशेशन पर और ज्यश्मेंट नमबर फूर डेप्रीशेशन डेप्रीशेशन कितनी जगह हो सकता है यह भी दो जगह देखने को मिल सकता है यह हो सकता है ट्राइल बैलेंस में और यह फिर आपको मिल सकता है कहां एडजेस्मेंट में अडजेस्मेंट में मिल सकता है ट्राइल बैलेंस में हुआ तो सिंबल चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉज के डेबिट साइट बस double entry होनी नहीं है लेकिन अगर हुआ adjustment में तो दो जग है एक हो जाएगा हमारा less from पहले less from asset जिस assets के उपर होगा उसमें से क्या करेंगे minus कर देंगे और एक हो जाएगा हमारा profit and loss account में add नहीं होगा basically अलग नाम से आजाएगा new name से आजाएगा with name जैसे depreciation on furniture है तो dap on furniture building है तो dap on building like इस तरीके से इसके अदर एक provision for depreciation भी होता है उसको हम बाद में cover करेंगे पहले simple depreciation है ठीक है चलिए इसके बाद देखते है adjustment number कौन सा था ये फोर के बाद आजाएगे फाइप पर बैडड़ेट्स अगर हम बैड़ेट्स की बात करें तो बैड़ेट्स भी दो जगह हो सकता है दूसरा हो सकता है कहां पर अड़ेस्मेंट में अगर ट्राइल बैलेंस में गीवान है तो कितनी एंट्री एक और वो चला जाएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉज के डेड़ेट्स आइट लेकिन अगर ट्राइल बैलेंस में हुआ स्वा तो दो एंट्री कहां कहां जाएगा सर एक हो जाएगा लेस फ्रॉम डेटर और डेटर कहां मिलेगा हमें बैलेंस शीट के एसेट्स में और दूसरा आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉज के डेबिट साइट अच्छ झाले हो जाएगा पन्हां प्रॉम झाल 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 पॉइंट में वह इस नहीं थी मैं एक पर दुबारा बता जिता हूँ जाल लेकिन यह क्या है गाल प्रोविजन फॉर डाउटफूल डेट्स डेट्स ट्रायल में गीवन ए तो इसको हम अगली ग्लास के इंदर कवर करेंगे के एक्चुल डिफरेंस क्या होता है जैसे 6 कर लेंगे अगली क्लास में maximum adjustment cover up कर लेंगे और थोड़ी लंबी क्लास भी लेंगे provision for doubtful dates में trial balance में होगा तो profit and loss के credit में main point यह है कि अगर trial balance में हुआ तो आपको लिखना है sir profit and loss के credit में लेकिन वही इधर profit and loss के debit में लिखा था ठीक है न क्यूं होता है इसका वजह भी मैं बताऊंगा adjustment में वह तो less from debtor और यह पी एंडल के debit में यानि adjustment दोनों का bet debts का भी और provision for doubtful debts का भी same ही है लेकिन trial वाला यह credit में चला जाता है वो कहां चला जाता है हमारा debit में तो बस एक यह point रह गया था जिसमें voice नहीं था तो वही मैंने clear कर दिया आपको